Hello guys, welcome to my channel and आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं My Stand-In series के Episode 4 के spoiler के बारे में। तो पिछले एपिसोड के मुताबिक जब मिंग जोई को क्रिसमस डे पर बाहर खाना खिलाने लेकर गया था, तभी वहाँ पर तोंग और मे भी आते हैं। तो यहाँ पर मिंग को तोंग से पता चलता है कि तोंग मे को शादी के लिए प्रपोज करने वाला है। अब ये बात सुनकर मिंग को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होता है और इसीलिए मिंग बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक कर लेता है। और जब वो जोई के पास वापस जाता है तो उसे जोई में तोंग दिखाई देता है। इसीलिए वो जोई को बैक हग करके उससे कहता है, तुमने मुझे क्यों नहीं चुना तोंग? अब मिंग की ये बात सुनकर जोई सब कुछ समझ जाता है कि क्यों मिंग उसके साथ है। असल में मिंग हमेशा जोई में ही तोंग को ही देखता है। ये समझकर जोई का दिल टूट जाता है कि जोई मिंग के लिए बस तोंग का सब्स्टिट्यूट है। इस वजह से जोई पूरी रात नहीं सो पाता और जब सुबह मिंग नींद से जागता है तो उसे ब्रेकफास्ट करने को कहकर जोई घर से निकल जाता है। मिंग को जोई का ऐसा बिहेवियर अजीब तो लगता है, पर वो समझ नहीं पाता कि जोई को आखिर उसके साथ ऐसा बिहेव क्यों कर रहा है, क्योंकि पिछली रात को मिंग इतना नशे में था कि उसने नशे की हालत में जो भी किया और जो भी कहा वो कुछ भी मिंग को याद नहीं है। इसके बाद शायद जो भी उससे मिलने जाता है और मिंग ने उसके साथ जो भी किया वो सब कुछ फ्यूद को बता देता है और फ्यूद से ये भी कहता है कि उसको जो तोंग के बदले मूवी ऑफर हुआ है उस काम को जो करेगा। इस पे फ्यूद जो से पूछता है, तो इस काम को करने के पीछे की वजह यही है तुम्हारा? तो जोई इसके लिए हाँ कहकर फ्यूद से कहता है कि मैं लोगों को ये साबित करना चाहता हूँ कि अगर कोई काम तोंग कर सकता है तो वो काम मैं भी कर सकता हूँ। इसके बाद शायद जोई मिंग को अपना सामान लेकर उसके घर से चले जाने को कहता है। मिंग को जोई की यह बातें समझ में नहीं आता कि क्यों जोई उससे ऐसा बोल रहा है। कल तक तो सब कुछ ठीक था, तो आज कैसे सब कुछ इतना बदल गया। इधर थोंग को भी पता चल जाता है कि उसके अगली मूवी में डायरेक्टर ने उसे हटाकर वो रोल जोई को दे दिया है, जिससे थोंग बहुत ही गुस्सा हो जाता है और शायद वो जोई को भी इसके लिए बातें सुनाता है। पर मुझे नहीं लगता कि जोई अब चुपचाप थोंग की सारी बातें सुन लेगा। इधर जब थोंग जोई को कुछ नहीं कर पाया तो वो मिंग को फ़ोन करके कहता है कि जोई ने उसका रोल उससे छीन लिया है, इसलिए मिंग को कुछ भी करके थोंग की मदद करना होगा, क्योंकि थोंग अपना रोल किसी भी हालत में एक Stand-In को छीनने नहीं दे सकता। इसके बाद हम मिंग को जोई से झगड़ा करते हुए देखते हैं। अब ये थोंग के कहे हुए बातों की वजह से भी हो सकता है या शायद जोई को देखकर मिंग उससे बात करना चाह रहा होगा, जिस पे जोई बिल्कुल भी राजी नहीं हो पाता ऊपर से JoeMing से ये भी पूछता है कि मैं तुम्हारे लिए क्या हूँ, तुम्हें क्या समझते हो मुझे, मैं तुम्हारे लिए बस थोंग का Stand-In हूँ, बस और कुछ नहीं। जोई की बात सुनकर मिंग शॉक हो जाता है क्योंकि उसे नहीं पता था कि जोई को ये बात कैसे पता चला, जबकि मिंग हमेशा जोई से इस बात को छुपाने की कोशिश करता है। तो इतना कहकर JoeMing के सामने से जाने लगता है, पर जोई को जाते हुए देखकर मिंग को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ होता है, इसीलिए वो जोई को बैक हग करके उसको रोक लेता है और जोई से कहता है, तुम जैसा समझ रहे हो वैसा कुछ भी नहीं है, तुम गलत समझ रहे हो, मैं तुम्हें सब कुछ एक्सप्लेन कर सकता हूँ। पर अब JoeMing की किसी भी बातों को सुनने को तैयार नहीं था, इसलिए वो मिंग को खुद को छुड़ा कर वहाँ से चला जाता है और मिंग कुछ भी नहीं कर पाता। फिर हम देखते हैं जोई फिर से उस अनऑथराइज कंपनी के लिए बाइक स्टैंड करने गया हुआ है, जिसको करने से फिर जो ने उसे मना किया था और यहाँ पर ही जोई का बाइक का एक्सीडेंट हो जाता है और वो खाई में गिर जाता है। इधर मिंग थोंग सभी जोई को ढूंढ रहे हैं, यहाँ तक कि मिंग तो जोई को ढूंढते हुए फीउद के ऑफिस तक चला जाता है, पर वहाँ पर भी मिंग को जोई नहीं मिलता। उल्टा फीउद मिंग का कॉलर पकड़कर उससे कहता है, तुम्हारी वजह से जोई ऐसे हम सबको छोड़कर चला गया है, अब तुम्हें उसे ढूंढने आए हो। अब इन सब से मिंग बहुत ही टूट जाता है क्योंकि शायद उसे ये रियलाइज़ हो गया होगा कि वो भी अब जोई से प्यार करने लगा है और उसने थोंग की वजह से जोई के साथ कितना गलत कर दिया। फिर हम प्रेजेंट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर मिंग से मिलने के बाद जोई बहुत ही टूट जाता है और बारिश में भीग कर रोते हुए अपने घर पहुंचता है, जहाँ पर जोई की मॉम उसको संभाल लेता है। इधर मिंग अभी भी जोई के घर पे ही रह रहा है और उसका इंतज़ार कर रहा है कि कब जोई आएगा और कब वो उसको सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन करेगा और ये भी बताएगा कि वह भी जोई से उतना ही प्यार करता है जितना JoeMing से करता है। अब देखते हैं मिंग जोई की इन सब बातों को समझने को तैयार होता है या नहीं। ओके गाइस, आज के spoiler में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ओइंडी गुड्डी के spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।